सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको बता दें आज 17 अक्टूबर है और आज आंगनबाड़ी बहनों को मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रम में बुलाया गया है। तो मुख्यमंत्री जी आज बुलंदशहर आने वाले हैं और वहीं पर आंगनबाड़ी बहनों को भी आज बुलाया गया। आइए देखते हैं आज सरकार आंगनबाड़ी बहनों के लिए क्या कहेगी, इसका भी इंतजार रहेगा। वहीं उसके अलावा आंगनबाड़ी बहनों को विभाग से जो सूचना दी गई है कि कैसे पहुंचना है और क्या काम नहीं करने हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं, एक अति महत्वपूर्ण सूचना के तौर पर यह भी कह दिया गया है कि प्रशासन द्वारा दिए गए निर्देश के क्रम में जो भी महिला प्रतिभागी काले रंग और गहरे हरे रंग, गहरे नीले रंग या जो काले रंग जैसे कपड़े बिल्कुल ना पहन करके आए, महिला सम्मेलन में प्रतिभाग के लिए ना आए। किसी भी दशा में इन रंगों के कोई भी वस्त्र, सूट, साड़ी, चुन्नी, भुरका, ब्लाउज, जो कि रुमाल भी साथ, काला सा बैग, ये साथ में ना लें अथवा पहन करके ना आए, अन्यथा पुलिस प्रशासन प्रवेश नहीं देगा। यानी साफ शब्दों में बोला गया है कि मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रम में जो भी लोग जाएंगे वो काले रंग के ना तो कपड़े, ना ही बैग, ना ही बुर्का पहनेंगे, ना ही ब्लाउज या ना रुमाल तक नहीं ले जा सकते। यानी कुल मिलाकर के सरकार चाहती है कि उनका किसी तरह से कोई कार्यक्रम में विरोध ना हो, रुकावट ना हो। इसीलिए यहां पर ये अधिकारियों ने पहले से ही चेतावनी स्वरूप चीजें जारी कर दी हैं कि पुलिस प्रशासन आपको अंदर नहीं जाने देगा, यानी कार्यक्रम में प्रवेश नहीं करने देगा। तो अब ऐसे में कुल मिलाकर के बहनें कुछ भी पहन करके जाएं और मेन है आपका ड्रेस, ड्रेस से ही आपकी है पहचान। अगर आप काले कपड़े पहनकर जाती भी हैं और वहां पर मान लो आप सवाल खड़े करती हैं, सरकार से पूछती हैं कि हमें हमारा जो है ग्रेजुटी का लाभ क्यों नसीब नहीं होता, हमें इतने सालों से हम काम कर रहे हैं, इतना कम ही पैसा क्यों नहीं क्यों मिलता, न्यूनतम मजदूरी से भी ये कम है, नारी शक्तिकरण क्या ऐसे ही हो जाएगा, महिला का क्या यही सम्मान है। पूछने के लिए अगर काले कपड़े में पहनकर कोई पूछे तो उस पर ज़्यादा जो है ध्यान आकर्षित नहीं होगा। लेकिन वहीं आपका ड्रेस का कोड तो सब जानते हैं, आपके खड़े होने पर ही आप अपना परिचय दे या ना दें, पता चल जाएगा कि ये इसका ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं, क्योंकि ड्रेस कोड आपकी पहचान है। तो ड्रेस ना पहनना मेरे ख्याल से जो है यहाँ पर आपका अपना अपना मत अलग हो सकता है। मेरा यही सुझाव है कि ड्रेस ही पहने, ड्रेस से हमारी पहचान है, हम अलग दिखते हैं और हमारी पहचान होती है। और अपनी पहचान को गलत ना समझें, आपकी पहचान सबसे बेहतर है, ये आप अपने मन में भावना को बना करके रखें। वहीं आगे देखिए यहाँ पर क्या-क्या कहा गया। समस्त आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को निर्देश किया जाता है कि 17 तारीख को आज किसी भी आंगनबाड़ी बहन को कोई भी अवकाश प्राप्त नहीं किया जाएगा। सभी को निर्देशानुसार कार्यक्रम में सम्मिलित भी होना है।
आज्ञा से सीडीपीओ खुर्जा बुलंदशहर, ये भी मैसेज आया। साथ ही और भी मैसेज है, समस्त आंगनबाड़ी रूट चार्ट के अनुसार अपने अपने ग्राम पंचायत में बस खड़ी मिलेगी। आप अपने पंचायत सहायक से बात करके सुबह बिना यूनिफॉर्म के बैठकर बुलंदशहर में हो रहे माननीय मुख्यमंत्री जी के महिला सम्मेलन में अत्यावश्यक रूप से शामिल होना सुनिश्चित हो। यहां पर क्या कह दिया गया कि बिना यूनिफॉर्म के, यानी भीड़ जुटाने के लिए, अगर मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम था, अगर कोई ढंग का था या महिलाओं से जुड़ा था, बहनों का उसमें सहयोग अपेक्षित था, तो सरकार को चाहिए था कि यूनिफॉर्म में बुलाते और बहनें यूनिफॉर्म में पहन करके अपना जाती। लेकिन यहां पर आप देख रहे हैं कि पता ना चले ये आंगनबाड़ी महिलाएं हैं या ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं हैं, इसीलिए बिना यूनिफॉर्म में बताया गया है कि बैठकर बुलंदशहर में आना है। अब इसके लिए गांव में बसें भी लग जाएंगी और पंचायत सहायक के अनुसार बात कर लें और उनसे मिलकर अपना पूरा रूट चार्ट तैयार कर लेंगे। तो ये पूरा सिस्टम चल रहा। सुबह छह से सात बजे आज बसों में भर भर के गांव से महिलाएं जाएंगी और बहनों को भी बिना ड्रेस में बोल दिया गया। और एक मैसेज है, इसको भी आप देखिए, लिखा गया सभी आंगनबाड़ी पंचायत सहायक से संपर्क कर कल पंचायत से जो बस आपके ग्राम सभा में आएंगी और उसमें बिना ड्रेस के कार्यक्रम स्थल पर आना सुनिश्चित करें। साथ ही सहायिकाओं को भी साथ में लाएं, कोई भी आंगनबाड़ी या सहायिका ड्रेस में नहीं आएंगे। सभी लोग जो है आज ही पंचायत सहायक से वार्ता कर लें। अगर ऐसे मामलों पर देखो कोई लिखित में आदेश विभाग जारी नहीं करता ऐसे मामलों में कि बिना ड्रेस के आना है, वरना इन्हीं मामलों को उठा करके अगर कोई कोर्ट चला जाए और पूछ ले कोर्ट में कि आखिर क्यों सरकार ने बिना ड्रेस में इनको बुलाया, जबकि ये कर्मचारी हैं, ये अपना सेंटर छोड़ के आ रहे हैं उस कार्यक्रम में, क्या वजह रही इनको बुलाने की और क्या वजह रही कि तीन से छह वर्ष के बच्चे, गर्भवती धात्री महिलाएं, गृह भ्रमण, तमाम वो स्वास्थ्य सुविधाएं जो बाल विकास विभाग के तहत आती हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण कड़ी हैं, उनको ताक पर रख करके यहां पर रैलियों में या यूं कहें इन कार्यक्रमों में बहनें बुलाई जाती हैं बसों में भरकर, वो भी बिना ड्रेस के। अब ड्रेस में जाती तो समझ में आता कि हाँ वहां पर आंगनबाड़ी बहनें कुछ कहेंगी और कुछ ना कुछ होगा, लेकिन यहां पर बिना ड्रेस में, समझ रहे हैं आप लोग। सभी पंचायत सहायक आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को भी समूह की महिलाओं के साथ बस से कार्यक्रम स्थल तक लाएं, ये भी यहां पर बोला गया। तो ये प्रसंदी बहन बुलंदशहर से, उनके वहां भी ऐसे ही मामला चल रहा। कमलेश बहन बुलंदशहर से, उनके वहां पर भी बोला गया। इनके यहां पर भी देखो, सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका आपको निर्देश है कि 17 तारीख को आज मुख्यमंत्री जी का जनपद बुलंदशहर में कार्यक्रम है। सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती सहायिका को अनिवार्य रूप से 9 बजे तक कार्यक्रम स्थल पर पहुंच जाना है। कोई भी आंगनबाड़ी सहायिका ड्रेस में नहीं जाएंगी। यहां पर भी वही सेम मैसेज कि बिना ड्रेस में ही जाना। जाने की व्यवस्था आप सभी को अपने आप देखनी है। बताओ, यहां पर कोई गाड़ी भी नहीं, यानी जाना भी है तो अपने पैसों के खर्च पर जाना है, यानी अपना किराया भाड़ा खत्म करके जाना है। कार्यक्रम में जाओ वापस आओ तब भी थके हारे, और वो भी अपना पैसा खर्च करके आओ। और बताया गया आ, जाने की व्यवस्था आप सभी को अपने आप देखनी है। यदि ब्लॉक लेवल से कोई व्यवस्था होती है तो आपको शाम तक सूचित किया जाएगा, अन्यथा आप सभी को अपनी व्यवस्था से ही कार्यक्रम स्थल तक पहुंचना है। वाह, धन्यवाद है ऐसे लोगों को जो ऐसे आदेश निकालते हैं, वो भी उन महिलाओं के लिए जो पाँच छह हजार रुपया पाती हैं और उनका इस तरह से शोषण हो रहा है। ये शोषण के दायरे में ही है, मानसिक पीड़ा है। जो बहनें अपना सेंटर चला रही हो, तमाम महत्वपूर्ण कार्य कर रही हो, वो भी उन पर दबाव बन रहे हैं और ऊपर से कार्यक्रम में भी पहुंचने होते हैं और वो भी बिना ड्रेस के, जहां पर आपकी पहचान छुप जाए, पता ना चले कि आप आंगनबाड़ी हैं, आम महिला हैं और वहां पर भीड़ में आप बस भीड़ का हिस्सा बन जाएं, बस इसके लिए। और क्या है, अगर पहचान ही होती तो बहनों को ड्रेस में बुलाया जाता। अब बताइए, विभाग कोई मीटिंग करता है तो कहता है आप बिना ड्रेस में आओ, कहते हैं ड्रेस में आओ। सेंटर चलाना होता तो कहते हैं बिना ड्रेस में चलाओ, कहते हैं ड्रेस में सेंटर चलाओ। तो फिर मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रम में बिना ड्रेस के बुलाने का मतलब फिर क्या रहा? यही रहा ना कि भीड़ जुटानी है। अब देखिए यहां पर क्या है कि प्रशासन द्वारा दिए गए निर्देश के क्रम में कोई भी महिला प्रतिभागी काले रंग, गहरे रंग, यही वाला सब, यानी विरोध वाला कपड़ा पहन करके ना आए, इसके बारे में यह मैसेज भी खूब भेजा गया। अब बहनों ने कहा जो है हमारे सिकंदराबाद ब्लॉक में ये आदेश अभी अभी आया है, डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर में योगी जी आ रहे हैं, आ, मैंने आपका व्हाट्सएप फॉलो किया है इस तरह से। और सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती स्थल में सबसे पीछे डी ब्लॉक में ही बैठेंगे, कोई भी आंगनबाड़ी सहायिका किसी अन्य स्थान पर नहीं बैठेंगे। देख रहे हैं कहां बैठेंगे, ये भी पहले से ही बहनों को बार बार बताया जा रहा कि कार्यकर्ता कार्यक्रम स्थल में सबसे पीछे बैठेंगी डी ब्लॉक में, क्योंकि भैया भीड़ जुटानी है, आंगनबाड़ी है, अगर आगे बैठ गई और अगर कोई सवाल कर दिया तो उस विभाग के, उस परियोजना के जो अधिकारी हैं फिर उनकी भी खिंचाई होगी, उन पर भी सवाल उठाए जाएंगे, उच्चाधिकारी उन पर कहेंगे कि कैसे आपकी परियोजना की है कार्यकर्ता आप जो अंडर में नहीं रख सकते या कंट्रोल में नहीं है, जो भी है वो उस तरह से उनकी प्रॉब्लम होगी। तो अपना अपना साध रहे हैं बहनों को और पीछे बैठाने के लिए जोर दे रहे हैं, बिना कपड़ों में यानी बिना ड्रेस में जाने के लिए सॉरी बोल रहे हैं। तो बिना ड्रेस में बहनें जाएंगी, इसका मतलब ही क्या रहा? यही रहा कि भीड़ का हिस्सा बन जाएं, पीछे बैठे। यही रहा कि आगे बैठेंगे तो आवाज नहीं सुनाई देगी, कोई सवाल नहीं कर पाएगा मुख्यमंत्री जी से, पीछे रहेंगे तो चाहे जितना चिल्लाएं वहां तक आवाज ही नहीं जाएगी। तो ये मैटर यहां पर है, आप देख रहे हैं ऐसे हमारे यहाँ पर महिलाओं की सुनी जाती है, समस्याएं सुनी जाएंगी। और कार्यक्रम किसके लिए? महिलाओं के लिए हो रहे हैं और इनकी कोई समस्या है तो ये क्या समस्या बताएं मुख्यमंत्री जी को? ये तो वहां तक पहुंचे ही ना और ये पीछे बैठी रहे, ये ड्रेस में ना जाएं, इनकी पहचान छुपी रहे, ये भीड़ का हिस्सा बनकर घर वापस आए, अपने पैसों पर जाएं, तमाम तमाम चीजें। अब इनसे महिलाओं का सशक्तिकरण मेरे हिसाब से तो नहीं हो रहा। विभाग अपना सोचे, मुख्यमंत्री जी को भी ध्यान देना चाहिए, कम से कम आ रहे हैं तो बहनों की समस्याओं को सुने। आपकी पार्टी सत्ता में आने से पहले चुनावी घोषणाएं किए थे, वादे किए थे, जिनको आज तक बहनों के अनुसार पूरा नहीं किया गया कि ना तो सम्मानजनक मानदेय है अन्य राज्यों में देखो और यूपी में देखो, आधा आधा मानदेय है, यानी उन राज्यों में दोगुना यहां से मानदेय है, वो भी केंद्र राज्य सबका मिला लो तब भी जो है आधा आधा मानदेय। अब आप समझ लीजिएगा, उसके अलावा ना तो रिटायरमेंट पर पैसा मिलता है, खाली हाथ रिटायर कर दी गई बहनें, और कोई प्रावधान नहीं, ना ही ग्रेजुटी ना कुछ है। इसके अलावा भी बहुत सारी दिक्कतें हैं। तो कुल मिलाकर के आप लोगों का कुछ कहना हो तो कमेंट में बताइए। सुशीला बहन रायबरेली से, माननीय राज्य मंत्री महिला कल्याण बाल विकास उत्तर प्रदेश श्रीमती प्रतिभा शुक्ला, इनका भी जन, जनपद भ्रमण कार्यक्रम था देखने के लिए। वैसे लेटर तो ये जो निकाला गया है वो 15/10/2023 को निकाला गया, लेकिन जो ये चार्ट आया है इसमें डेट आप देखेंगे तो 16/8/2023 पड़ी है। समझ गए आप लोग, 16/8/2023 डेट पड़ी है, टाइमिंग उसका दिया है 16/8/2023 का, यहां पर जो डेट पड़ी है वो 15/10/2023 पड़ी है। तो इस कार्यक्रम को लेकर हम क्या कहें, इसमें तो कुछ चीजें कंफर्म नहीं है कौन सी डेट का ये कब क्या मामला होना है। खैर पीछे छोड़ते हैं। नया आलू के नाम पर जहर खिला रहे मिलावटखोर। तो आइए देखते हैं आलू को लेकर के क्या-क्या चर्चाएं चल रही हैं। अजय मिश्रा मिश्रा जी हैं, उनका एक ये रिपोर्ट है, आइए देखते हैं। बताया गया है कि मुनाफाखोर मिट्टी, केमिकल और बालू से पुराने को नया आलू बना करके मंडियों में बेच रहे हैं। इसमें हजारीबाग के साथ साथ दूसरे राज्य के सफ़ेद पोस्ट भी शामिल हैं। पुराना सफ़ेद आलू को नया बनाने का गोरख धंधा हर साल सितंबर अक्टूबर में शुरू हो जाता है। हर साल बड़े व्यापारी पुराने आलू को कोल्ड स्टोरेज से निकालकर तेजाब और गेरुआ रंग और मिट्टी से लपेटकर नया आलू जैसा बनाने का खेल खेलते हैं और खरीदारों को नया आलू बात कर दुगनी कीमत वसूल करते हैं। बरसात का अंतिम चरण में होता है तब इस तरह के खेल शुरू हो जाते हैं। देखो, किसान बेचारा मिलों में रखा उसका आलू वो छुड़ाने जाता है तो उसका 200 रुपया 150 रुपया कट्टे के हिसाब से आलू बिकने के लिए कहते हैं वहां पर। और वहीं अगर कोई व्यापारी का बाहर से आप देख रहे हैं बाजार खरीदने जाओगे तो वही कट बोरे का कट्टा जो है वो 800-900 रुपया 1000 रुपये में बिकता है। अब आप सोचिए 20 रुपया किलो आलू बिक रहा है बाहर मार्केट में, और वहां पर आप देखेंगे मिलों में जो किसानों का सड़ रहा या पड़ा है आलू, उसकी कोई कीमत नहीं। बेचारे इसी चक्कर में किसान अपना आलू भी नहीं छुड़वा पाते। ये पूरा पॉलिसी चलती है जमाखोरों की तरह से कि वो किस तरह से इनको रोक करके रखें, किस तरह से प्राइस को कंट्रोल करें, घिरा करके रखें। और इस तरह से काफ़ी किसान हैं जो अपना आलू छुड़ाते ही नहीं है। उनको लगता है छुड़ाएंगे, छुड़वाने का भी पैसा पड़ता है, कोल्ड स्टोरेज में रख, रखने का, उसी को छुड़वाना कहते हैं, तो उसका पैसा लगेगा और बिकेगा उतना है नहीं, बिक रहा है बहुत सस्ता, 100 रुपया 150 रुपया 200 रुपया बोरा, तो अब उसमें कोई मुनाफा ही उनको नजर नहीं आता, तो बेचारे छुड़वाते ही नहीं। ढुलाई भाड़ा ये सब दुनियादारी लगता है इस वजह से, तो ये पूरे खेल चलते हैं। वहीं मार्केट में उसी टाइम पर 20 रुपया किलो आलू बिकता है। तो ये हैं जो सिस्टम जो काफ़ी दिक्कत भरे हैं। लिखा गया है सब्जियों की किल्लत भी इस समय हो जाती है, लोग पुराना आलू खाकर ऊब चुके होते हैं, किसी किसी आलू में मीठा स्वाद भी आने लगता है। ऐसे में लोग अपना स्वाद बदलने के लिए नए आलू खरीद खरीद रहे होते हैं। डॉक्टर और कृषि विभाग ने सतर्क रहने की इस समय सलाह दी है, तो कृपया संज्ञान लें। इस तरह से पुराना आलू को तेजाब डालकर बना रहे नया। बताया गया यहाँ पर कि फिर ज़मीन खोदकर पानी में आलू डाल दिया जाता है पहले, यानी कोल्ड स्टोरेज से निकालते हैं, उसके बाद छांव में सुखाया जाता है, फिर ज़मीन खोदकर पानी उसमें डाल देते हैं और पीला या लाल गेरुआ मिट्टी घोल दे के डाल देते हैं और फिर साथ ही अभ्रक युक्त बालू वाली मिट्टी डाल देते हैं और फिर एक बोतल तेजाब बता रहे हैं। तेजाब जब भाई क्यों डालेंगे, सड़ जाएगा या खराब हो जाएगा, जैसा भी हो, फिलहाल आर्टिकल में यही सब लिखा गया है, तो कुछ भी हो, फिलहाल हमारा यही कहना है स्वास्थ्य को लेकर के चिंतित रहें और अपने चीज़ों को ध्यानपूर्वक देखें। इस समय वैसे भी बहुत सारी बीमारियां हैं, सब कुछ चल रहा है, डेंगू वेंगू तो और वायरल फीवर तो तेज़ से है ही, तो कृपया अपना इलाज और दवा दारू जो भी है वो समय पर करवाते रहें। तो आज के इस वीडियो को दोस्तों आगे बढ़ाते हैं और ये हमारी बहन है संगीता तोमर आगरा से, उन्होंने देखो कल का जो कार्यक्रम था बाल विवाह मुक्ति अभियान वाला वो मनाया है, शपथ वगैरह ग्रहण थी तो वो ली है। सुभद्रा बहन महाराजगंज से, उन्होंने भी अपने वहां पर वो मनाया है। और ये कृष्ण प्यारी है मथुरा से, वहां से एक ये फोटो आई है, दियलिया बनाई गई हैं। सूरजकली रायबरेली से हैं और उन्होंने अपने वहां से जो एक कार्यक्रम था वहां से फोटो भेजी है नारी शक्ति वंदन को लेकर के रायबरेली में। सुशीला देवी प्रतापगढ़ से हैं, वहां से एक फोटो आई है। राधा रानी उन्नाव से हैं, उनके वहां से फोटो है। उमा श्री सीतापुर से हैं, सुधा सिद्धार्थनगर से हैं। और आज के इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं, धन्यवाद।